श्री ब्रह्मांड महापुराण उत्तर भाग हयग्रीव और अगस्त्य के संवाद में ललितोपाख्यान अध्याय तीन। स्तेयपान कथन। इंद्र ने कहा कि भगवान, आपने जो हिंसा आदि का लक्षण कहा वह हमने जान लिया। अब स्तेय चोरी करने का क्या लक्षण है, उसे हमें बताइए। बृहस्पति ने कहा, पापों में सबसे बड़ा पाप जीवों की जातियों की हत्या करना है। इससे भी अधिक पाप है कि जो विश्राम करके तुम्हारी शरण में, जो विश्वास करके तुम्हारी शरण में आया है, उसकी हत्या करना। विश्वस्त को मारकर पापी, शूद्र तथा अंत्य जाति से उत्पन्न व्यक्ति को मारना भी पाप है, परंतु ब्रह्म हत्या से अधिक पाप कोई नहीं है, क्योंकि उसका कोई प्रायश्चित नहीं है। ब्रह्मज्ञानी का धन, दरिद्र का धन तथा कठिनाई से अर्जित किए हुए व्यक्ति का धन, बहुत पुत्र और स्त्रियों वाले का धन तथा जिस धन से जो जीवित रहते हैं, जो जो जीवित रह, रहने की इच्छा करता हो उसका धन, ऐसे धन को जो चुराता है उस चोरी का इतना बड़ा पाप है कि उसका कोई प्रायश्चित भी नहीं है। जो किसी पर विश्वास करता हो तथा विश्वास करके अपना धन सौंप दे अथवा अधिकार दे तो उसका धन हड़प लेना तो उपर्युक्त धन हरण से भी बढ़कर पाप है। इसलिए कोई यदि आप पर विश्वास करके धरोहर रख दे, उसका धन कभी हरण नहीं करना चाहिए।
यदि कोई हरण करेगा तो उसका फल शीघ्र एवं अवश्य मिलता है। इसलिए विश्वस्त व्यक्ति का धन हरण नहीं करना चाहिए तथा विश्वस्त अथवा अविश्वस्त किसी का भी धन नहीं चुराना चाहिए। उसके बाद देवताओं तथा ब्राह्मण, क्षत्रिय एवं वैश्य के स्वर्ण और रत्नों को चुराने वाले को जो बिना विचारे ही मार दे, वह अश्वमेध यज्ञ के फल को प्राप्त करता है। जो गुरु, देवता, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं मित्र, पुत्र तथा अपने सुखों के लिए धन चुराता है, वो नीचे के क्रम से अर्थात पापों का दस गुना पापी ही तो है। नीची जातियों से उत्पन्न व्यक्ति से, पादज शूद्र से, वैश्य से, क्षत्रियों से और ब्राह्मण से भी धन का हरण करता है, वो भी दस गुने पापी से लिप्त होता है। अब यहीं पर पुरातन इतिहास का उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, जो कि रहस्यों में भी अत्यंत रहस्यमय एवं समस्त पापों का नाश करने वाला है। प्राचीन काल में कांचीपुर में वज्राख्य नामक चोर पैदा हुआ था। उस रम्य श्रेष्ठ नगर में सभी मनुष्य ऐश्वर्य समन्वित थे तथा सभी निरोग इंद्रियों का दमन करने वाले सुखी और दयावान थे। उस सभी ऐश्वर्य से समृद्ध नगर में उस चोर ने एक चोरी के बाद दूसरी चोरी करने के क्रम से बहुत धन चुरा लिया। फिर उसने वहाँ इस वन में गड्ढा बनाकर लोभ से उस धन को गाड़ दिया। उस धन को उसने उस गाँव से बहुत दूर आधी रात में गड्ढे में गाड़ा था। किसी किरात ने आकर और उस धन को देखकर उसका दसवां भाग चुरा लिया। यह किसी को भी मालूम नहीं हो पाया और वो किरात लकड़ियों को वह किरात लकड़ियों को ढोता हुआ चला गया। उसने भी उस धन को एक शिला से ढककर मिट्टी से दबाकर यत्नपूर्वक उस धन को छिपा दिया। फिर वह वज्र नामक चोर भी धन की तृष्णा से उस नगर में गया। इस प्रकार उस वज्र नामक चोर ने बहुत धन चुराकर जमीन में गाड़ दिया। किरात ने भी घर जाकर प्रसन्न होकर अपनी पत्नी से कहा कि मैं जब लकड़ी लेने के लिए जा रहा था तो सुनसान मार्ग में यह धन मिल गया। अतः हे धन चाहने वाली भीरू, अब इस धन को संभाल कर रखो। पति की उस बात को सुनकर और उस धन को अंदर रखकर चिंता करती हुई अपने पति से वह वाक्य बोली कि हमारे घरों में नित्य जो ब्राह्मण घूमता है, मुझे देखकर शीघ्र ही उसने कहा था कि शीघ्र ही तुम्हें भाग्यवती होना चाहिए। चारों वर्णों की स्त्रियों में जो राजाओं की पत्नियां होती हैं, वही यह धन टिकता, वही यह धन टिकता है। किंतु भील जाति, किरात जाति और शूद्र जाति में पैदा होने वाले चांडाल आदि जातियों के पास लक्ष्मी अधिक समय तक नहीं ठहरती है। यह वाल्मीकि से पैदा होने वाले वाल्मीकि मुनि का शाप है। उस शाप के कारण निम्न जातियों के घरों में लक्ष्मी नहीं ठहरती। तथापि जो बहुत भाग्यशाली पुण्यात्मा और पात्र और श्रेष्ठ व्यक्ति होती, श्रेष्ठ व्यक्ति होते हैं, उनके पास ही लक्ष्मी आती है आती है। अतः जिन भविष्य ज्ञाताओं ने ये कहा है, उनका वाक्य कभी व्यर्थ विफल नहीं होना चाहिए। अथवा अपने प्रयत्न से कर्म करने से बहुत कठिनाई से जो धन प्राप्त किया जाता है, वो धन ही बहुत समय तक ठहरता है। अन्य धन तो थोड़े से समय में ही चला जाता है। स्वयं आए हुए धन को तो धर्म, धर्मार्थ के कार्य में लगा देना चाहिए। इसलिए आप इस धन से बावरी, कूप आदि बनवाकर शुभ कार्य को कीजिए।